ये वो लोग हैं जिनसे हम निरोग हैं। सेवा का वरतलिया इन्होंने, जीवन अपना दिया इन्होंने, हमें है इन पर अभिमान, इनको हम करते हैं पड़ाम। ये वो लोग हैं जिनसे हम निरोग हैं। कस्वा कस्वा गाउं शहर, सुभे शाम या दोपहर, चाहे जितनी बड़ी बिमारी, सबसे लड़ने की तैयारी, ये वो लोग हैं जिनसे हम निरोग हैं सबका इलाज, सबकी दवा हो, परिवर्तन की नई हवा हो, देश विकास का उपलक्ष है ये, संपूर्ण स्वास्त का लक्ष है ये, ये वो लोग हैं जिनसे हम निरोग हैं नवस्कार मैं हूँ अमिताब बच्चन, एंडी टीवी डेटॉल बढ़ेगा स्वास्त इंडिया के नवे सीजन के ग्रैंड फिलाने में आप सब लोगों का स्वाबत इस वर्ष हमने एक लक्ष चुना था, लक्ष संपूर्ण स्वास्त का, वो लक्ष जिसका देश के संप पूंड विकास से भी वास्ता है, एक धरती एक स्वास्त का लक्ष, सब के लिए इलाज से जुड़ी सुविधाएं मुहया कराने का लक्ष, ये आसान काम नहीं था, सबसे बड़ी चुनोती ये थी कि कोई पीछे न चुछ तो हमने कोशिश की कि हर किसी तक पहुंचें, ज जो अपने स्वास्त पर बहुत पैसे खर्च नहीं कर सकते, जो दूर दराज के क्षेत्रों में रह रहे हैं, उन तक भी जाएं, उनकी कहानिया आप तक पहुंचाएं, दो साल पहले हमने कोविट को परास्त गिया, लेकिन अभी कई बीमारियों की चुनोतियां पची हुई दैरिया हो, दूसरी संक्रामक बिमारिया हो, टी बी हो, कैंसर हो, इन सबसे लड़ना है, धर तरह की बिमारी का इलाज करना है, यह काम अकेले नहीं हो सकता था, इसमें हमारी मदद की इस देश के महान डाक्टर हो जुनों ने अपना सब कुछ दोसरों की सेवा और साहयता म समर्पित कर दिया ये डॉक्टर दूर दूर जाकर काम करते रहे देश नहींने सम्वानित भी किया ये तमाम डॉक्टर पद्म सम्वानों से सम्वानित हैं पद्म श्री से ले करके पद्म भूशन तक आज हमारे बीच ऐसे कई किशिष्ट माइमान है वो डॉक्टर जिन्होंने लगातार संपूर्ण स्वास्त के लक्ष के लिए काम किया है ये अफसर उनके सम्मान का भी है और उनसे बहुत कुछ सीखने समझने का भी है फास करो आज जब इंडी टीवी डेट अल बनेगा स्वास्त इंडिया अपने दस देश के रूप में इस लक्ष की चुनवतियां पहचानी हैं और इस कार में जो बाधाया आए हैं उन्हें पूरा करने का प्रयत्न किया है तो हम उमीद करते हैं कि इन वर्षों में हुई ये चोटी सी ग्रांती धूर तक रास्ता दिखाती रहे हैं बहुत बहुत धन्यवा नौ साल पहले भारत का सबसे भरोसेमन न्यूज नेटवर्क और भारत ही नई विश्व की सबसे भरोसेमन हाईजीन ब्रेंड एक साथ आए और इस साजेदारी में हमको एक और साथ ही मिला नौ साल से सिल्वर स्क्रीन के ही सूपर स्टार नहीं लेकिन सूपर स्टार अफ सोशल कॉज इस अमिताब बच्चन भी हमारे साथ इस मुभिम में जुड़े और जब इन तीनों लोगों का तीनों संस्थानों का एक संगम हुआ तो नौ साल तक एक कारिक्रम चला है एक लक्ष के साथ जिसे कहते हैं लक्ष संपूर स्वास्त का बनेगा स्वास्त इंडिया नौ साल बाद 24 मिलियन बच्चे आठ राज्यों में भारत के वो एक हाइजीन करिकुलम में शामिल हुए हैं जिसकी वजा से there is a massive shift in behavior regarding hygiene awareness and practices ये इस मुहिम की एक बहुत बड़ी उपलब थी there have been an array of innovations like hygiene play parks, hygiene olympia art, hygiene music albums, hygiene parliaments as well as hygiene comic books क्यूंकि बच्चों से अगर आपको सरुकार रखना है तो comic books एक अच्छा माध्या मेरे साथ मेरी सहीयोगी Ambika Singh भी thank you Sankir hygiene protects the right to good health the right to health is a fundamental right and at the core of the sustainable development goals and that is why the NDTV TITOL BANEGA Swast India campaign along with our campaign ambassador Amitabh Bachchan is committed to building a healthier nation Lakshya Sampoona Swastika Mr. Bachchan has already given our guest today an introduction it is rare to have such a gathering of accomplished doctors each of whom has won public acclaim and been honoured by the government for what they have done to improve healthcare in India let me introduce them to you we have with us Dr. Nageshwar Reddy Padmasri 2002 and Padma Bhushan 2016 he's a gastroenterologist Dr. Neelam Klaip Padma Bhushan 2014 she's a neonatologist Dr. Indra Chakravati Padmasri 2014 she's a public health specialist we also have with us Dr. Pravin Chandra Padmasri 2016 and he's a cardiologist Dr. Ravi Kannan Padmasri 2020 and he's an oncologist Dr. Dhanajai Divakar Sadev Padmasri 2021 and he's a hematologist and lastly we have Dr. Biriswami Seshaya Padmasri 2022 and he's a divertologist thank you so much doctors for joining us today Jee, بالkul Dr. Raviy Bhatnagar Dr. Raviy Bhatnagar you are the director of external affairs and partnerships SOA Racket Company and Dr. Raviy Bhatnagar this is the last few years this is the first year of Dr. Raviy Bhatnagar this has been introduced Dr. Raviy Bhatnagar And this is the first year of the first year of Dr. Raviy Bhatnagar एक प्रशन जो की आम तोर पर उठता है वो यह है कि आप जो हैं वो पॉब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट है, आप एक तम विद्वान है उसमें और यह जो कैम्पेन है हमारा, किस हद तक आपने इसमें काम किया है, क्या परिवर्तन हुआ है, और किस तरफ हम जा रहे हैं, किस द और यह जाने मुट्स झाला की ऑनाने एंताटारो तरफब की। प्र आपनाने काम लाओ को है किी दिवड समय ऑने मुट्स 근पिय और यहारत है कान प्रूब रखाली प्रेवाख गुद्ट प्रोट्ट रीख्यारी प्रूवार्ट प्रेवाण जारों वे अगांगि जाएचिजिट आजा इजाएंगा है लुछेश्ट प्रूब्धरा कानझा प्रहुटरा इस लक्रीया जारा शुब्सक्रामा गासां है, जुछारा है कि I think that has been the most positive thing and I think it has also impacted on several government programs. New government programs have been initiated, possibly based on the ideas that came out of this program. You know, there is a concept, as you just described very eloquently, how these programs develop some kind of sense within the people. But I would just like to know, is there a practical approach to it also, where whatever is being seen or shown or educated, can there be something practical that can be done? If somebody were to practically go and show them, Sir, Sir. Bhai sahab, yeh joh aap jaghaan saaf kar rahe hai, yeh is tarah teek se saaf nahi ho ra hain. Ya yeh joh aap gandagi phek rahe hai, yeh kahan jah rahe hai. Or itiyadhi, is tarah ki jihethe, agar kohi practical... There have been several supportive programs that as you know, sir, has been initiated. Like the Zero Next Idea program, the school education program, there have been several programs. The Birds and Bees program, several programs, based on the objective that was mentioned in this journey, has been taken up by the same group. Many Government of India programs have also been initiated, completed, going on. I think Swachh Bharat was a very important program, which was based on it. We have Swachh Bharat 1, for sanitation, which you are very closely involved, sir. Then we have now Swachh Bharat 2, which is garbage management. We also have the Jaljivan Mission, where water is going to everyone. So all these programs are extremely important health-wise. They are environmental programs. But I think eventually, but what you mentioned right in the beginning, sir, the grassroot level importance is hygiene. All these are given as a government input. But basically, hygiene is what the people have to follow themselves. I just feel that, for every individual, yes, we must be conscious about that. How wonderfully, if another individual, which has got nothing to do with what is happening, should go out and become an example. It happens when someone falls on the ground, and says, It's not our fault, it's our fault, it's our fault, it's our fault, it's our fault. But if we take it and take it and take it, it's our fault. Example. We've seen the ground in the ground, it's our fault, it's our fault, it's our fault, it's our fault. If you take it and take it, you will become a wonderful example for others to follow suit. And I just feel, you know, I don't know how I feel about it. You're absolutely right, because an example is the best way to learn even taking forward. But just going to what Indira Ji said about hygiene, just going back to that. Dr. Reddy, you know, you're only the third gastroenterologist to be awarded the Padma Shri and Padma Bhushan, sorry. And for multiple reasons, you know, when we talk about gastro-infections, there are various reasons. Where does hygiene come in, since we're talking about hygiene, where does that come in? And we just saw a solution on the report, like, you know, when diarrhea kits were given. How important is hygiene when it comes to gut health, to gastro-infections? Yeah. Thank you. Thank you for inviting me here. I think we now know that all our health actually depends on the gut. And not just our gut, but the bacteria in the gut. Ninety percent of us is bacteria, only ten percent is our human cells. These ninety percent of the bacteria are actually controlling everything. Your sugar status, your cardiac status, your mental status, everything. And in human beings, we have a large diversity of these bacteria. So, we have good bacteria and bad bacteria. Whenever the balance between bad and good bacteria changes, our health is affected. Only in recent years, we have come to know this, because we have technology to check all the millions of bacteria that are there in the gut. And when we check this, we find some very starting examples of what is happening. You know, even diabetes is produced because of the bacteria. The cardiac disease is because of bacteria. So, you can imagine, when the bacterial diversity comes down because of infection and so on, we suffer from ill health. And this bacterial diversity in our country varies from different regions. We have done a lot of studies and we have seen that it's best in certain regions where people are following hygiene, proper diet and so on. In fact, if you don't do this, if we take frequent antibiotics for diarrhea and so on, your bacterial diversity goes down and you suffer all the ill health. This is very important to know. In fact, we have a very small experiment which we did. We adapted about 20 villages where we started. For last 10 years, we are following up these individuals, gave them safe protected water, gave them toilet hygiene, told them about toilet hygiene and changed the food habits to more fiber food vegetarian. And last 10 years, all the diaries, infective diaries have disappeared from that region. The overall metabolic health of these people have improved. They no longer have this other cardiac, other issues, cardiac metabolic problems all come down. Yeah. Very clear demonstration that our gut is central. The bacteria in the gut controls all our metabolic process and therefore gut hygiene, which means washing hands and so on. And this campaign, I think, has done a lot in terms of changing the gut hygiene. I think, just telling people, just cleaning their hands and then actually implementing this at the grassroot level has made a lot of difference. I think these interventions are very simple interventions. Don't have to be very technological here. Simple interventions are sufficient to actually change the gut hygiene, the gut bacteria and our health. Okay. I want to ask a question from Dr. Claire. Dr. Claire, the gut health in the Navejaaj Shishu, the gut health, has been reduced in Hindustan very quickly and this is a great problem. But, we have also seen that, we have also seen a lot of problems due to our mental health. Neonatal mortality is now quite a lot. In such a way, we believe that the first 28 days, the care of which one is very important. I want to know from you that, in which way a system is developed, that the survival rate is increased, and hygiene, the cleanliness, is so important. India still has something like 25 million births every year. Like, we make one mini Australia every year. Yeah, so one mini Australia every year. So, yes, over the years, if we look at the millennium development goal, which was from 2010 to 2015, we brought down the neonatal mortality rate. Neonatal mortality rate is the number of newborn deaths per life, births, per thousand live births. So, like you know, we started with a very high, and we have come down to 24 per thousand live births, which is like almost 60% reduction from 1990, from the millennium development goal. To simplify this, this means of the thousand kids born, 24 end up dying. Still dying. Yeah, still. And that is a reduction, drastic reduction. That's a very drastic reduction. We need to congratulate ourselves and the government on that. Yeah. But as you know, in the very beginning, we said that our aim is to take everybody along with us. Like the government's slogan is ki, har ek ka saath sab ka wikas. To agar ham har ek ka saath har ek ka wikas dekhen, to abhi bhoot disparities hain. You know, there are states like Kerala, which have a single digit neonatal mortality rate, and there are some states where the neonatal mortality rate is still high. If we look at the rural and urban population, the rural has much higher. If we look at, you know, poor and rich, there are still disparities. I think what everybody wants is a healthcare with dignity. Yes. So I think if we have to, you know, really save and come down to the SDG goal, which is 12 per thousand live births, then we have to be more holistic. We have to teach hygiene, hygiene in the hospital. Unfortunately, in many of the hospital, hygiene is not there. Hand washing techniques are not there. 24 hours, 7, water is not available. Soap is not available. Simple things, you know. Antibiotics are available, but 24-7, water is not available. So we have to look at those minor things which fill in the gaps so that we can take everybody together and then probably we can reach the goal. I think it is doable. Thank you so much, ma'am. I'd just like to first, of course, welcome again, Dr. Kanan, Dr. Ravi Kanan, and thank you so much for joining us, sir. Because of the Lakshasampoon Swast campaign, we are very keen to know how you have collectively gone far away to a place like Silchar in Assam and worked on cancer patients. And how far and how effective has this been? And why particularly did you choose Assam and Silchar? So going away to Silchar from Chennai is not a very big thing. So people go away from Chennai to Chicago, the other side of the globe. Completely different environment, different language, different food, different, everything different. But this is India. And wherever you go in India, you remain in India. And nobody will ever ask you, why are you here? And so we went there because there was a tremendous need. and the local community wanted us to go there. And my family supported us. So we went there. What we learnt, I used to work at the Cancer Institute in Chennai. And there we had a policy of treating everybody, no matter what their socio-economic status. And with this idea, we went to Silchar. And there we learnt that you can provide low cost or no cost treatment, boarding and lodging. But people will not do any treatment. And there are very many perfectly valid reasons as to why they don't do that. They all work for daily wages. Cancer is long. If you go to a hospital, their income suffers. The family starves. So they don't come. Many of our patients are actually afraid of going, despite all the support that is provided. They are scared of going to the hospital. They think they will go to the hospital and they will all be on the streets. And so when we treat poor people, if you have a pro-poor strategy, 10 out of 10 times, we have to prove it to them. Every time, they stop you in the hospital, you have to demonstrate you mean what you say. In the hospital, OPD, every time, the whole team, it has to be teamwork. It is not a one-man show. Doctors, nurses, technicians, ward boys, the door man, door man to director, everybody must echo the same sentiment. And part of treatment, successful treatment is, 100 people come into the hospital, 100 people must avail of treatment. And to do that, part of it is economics. Low cost treatment, boarding law, but also lot of it is confidence building. The person who walks in must feel, every time they talk to somebody, that they are supported, that they are needed. And this has been our main learning over the last... I think it's... Some of the points you've said are very valid. Unfortunately, whenever somebody falls ill, or feels that, you know, he needs hospitalization, the first thought does not come that I need to see a doctor, or go to a hospital. The first thought he thinks of, Yaar, Ismei kharcha kitna hoga? And it's the fear of the cost, of getting, you know, health services, is one of the main reasons, why a lot of the patients, don't actually go to hospital. And were they to go there, I'm sure that, in time, you know, these dreaded diseases like cancer, have been cured today. Ravi Bhatnagarji, just going to ask you something. For nine years, the Dettol NDTV's, Maniaga Swast India campaign, has worked on multiple programs, that have related to health and hygiene, between, both humans and the environment, that we inhabit. Now these programs, have also addressed many of the SDGs. What has been your impact, or your, you know, experiences? Where do you feel, that there has been a maximum impact? Thank you so much sir, for asking me this question. This is my ninth season with you. And in all these seasons, like, we started with a bus, which used to go to around, 30 cities across India, 7500, you know, villages we covered, in the first season. From there, to the journey like, covering all 100% aspirational districts in India, working on, you know, making sure like, you have the hygiene play parks available, making sure every school child, in the public settings, is having the hygiene curriculum, which focuses on hygiene at home, hygiene at the neighborhood, hygiene during school, and personal hygiene, and many other aspects related to the same. We are trying to reach out to the populations, which are, you know, indigenous populations, and many of them, actually really need, very strong attention of ours. For an example, like the Siddhi tribes in Gujarat, which were bought in India, by the Nawab of Junagat, they are Africans. A lot of work has to be done with them, especially on the neonatal care, making sure like, you know, the first thousand days of the childcare, is taken care of well. Or to the tribes in, you know, Rajasthan, where we work with the Kalbeliyas, Karnats, Rajnats, which are all nomads. And working with them, and making sure the last mile access, to the healthcare, is being delivered to them. One new thing, we have started it like, inculcating the habits on, on the climate change too. We have just launched with NDTV, the first climate resilient school in Uttarakhand. We have been witnessing in the news, what's happening in Himachal, and you know, other parts of the country, due to the rains. So, how to create the climate resilient schools? So, we have done the first school, and we are going to the chaadhams now, in Badrinath, Kedarnath, Gangotri, Yamnotri. So, we will be having the climate resilient schools, and the good thing is, government is very keenly engaged in this work. And the Uttarakhand government has promised, the Chief Minister has promised us, like once this model is set up, they are going to work with us, throughout the state, and there will be all climate resilient schools, which will be put in place. So, our responsibility is not just to, you know, work on the hygiene, but to work beyond that, which is the concept of One Health. Ravi, Ravi, Mehtupoon is talking about, Ravi has talked about, what are the responsibilities of a corporate house? The important thing is, that, the purpose of the government is, is that if we have only a government, or that if we leave the government, or if we leave the government, we only have to leave the government, not to leave the government, or if we leave the government, you will have to leave it. It is important. थिसने लगता हूं कि मेरा ख़र्चा कितना होगा? मेरे खियल से ये एक बहुत महत्वपूर्ट सवाल है और सरकार की तमाम स्कीम्स हैं इन सब चीज़ों को ले करके सरकार इसको किस तरीके से देखती है? स्वास्त कितना बड़ा एक उसको कितनी महत्ता दी जाती है कितना बड़ा प्रायोरिटी सेंटर है और क्या क्या काम हो रहा है इस पर और कई और मुद्दों पर हम बात करेंगे ब्रेक के बाद यह हमारा सवभाग यह होगा कि हमारे साथ इस देश के स्वास्त मंत्री हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर मंसुक मंडाविया अब से कुछी देर में जुनने वाले हैं तो कहीं जाईएगा नहीं देखते रहिए इंडिटीन एक बार फिर से इस कारिक्रम में आपका स्वागत है और अब मंच पर हमारे साथ हैं देश के स्वास्त मंत्री मंसुक मंडाविया जी मंद्याविया साब बहुत-बहुत स्वागत आपका NDTV के इस कारिक्रम में जैसे कि हमने अभी थोड़ी देर पहले अपने दर्शुकों को बताया 9 साल तक ये कारिक्रम चला है और हम 10 साल में प्रवेश कर रहे हैं लक्ष संपूर्ण स्वास्त का ले करके मेरा सवाल मंसुग जी आपसे ये था कि immunization campaigns उसमें भारत ने हमेशा दुनिया को एक रह दिखाई है फिर चाहे वो polio vaccine हो या covid vaccination drive हो अभी थोड़ी देर पहले आपसे बात हो रही थी जाहिर सी बात है बहुत हद तक संदे था दुनिया भर में कि हम लोग कैसे कर पाएंगे कर पाएंगे भी या नहीं लेकिन अब इसके बारे में जिक्र होता है कि कितनी जल्दी किया और प्रभावी तरीके से किया लेकिन इसके साथ साथ मनसुग मंडाविया जी कुछ चुनोतियां भी हैं हेल्थ केर सेक्टर को ले करके संपूर स्वास्त के लिए जैसे कि स्किल्ड हेल्थ केर वर्कर्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, एकसेसिबिलिटी और अवैलिबिलिटी दूर दराज के जो इलाके हैं सरकारी योजनाओं का लाब लास्ट माइल तक इन सब मुद्दों को आप किस तरीके से देखते हैं यह आपका बहुत महतोपण विश्य है कि दूर दराज क्षेत्र में हेल्थ एकसेसेबिल होनी चाहिए और हेल्थ एफोडेबल होनी चाहिए यह भाशन का मुद्दा नहीं होना चाहिए वास्तविक तोर पर उसका इंप्लिमेंटेशन होना चाहिए और इसलिए हेल्थ को एकसेसेबिल बनाने के लिए क्या करना चाहिए तो मोदी जी हमेशा सोचते है के लास्ट व्यक्ती पर आपका decision का क्या प्रभाव होता है और जब आपको decision करते है तो लास्ट स्थान पर बेटा हूओ व्यक्ती को लगना चाहिए कि मेरे लिए कुछ हुआ हैल्थ को एकसेसिबिल करने के लिए हमने मोधी गवर्मेंट ने देश के 6-7,000 population पर एक health and wellness center बनाने के लिए ताई किया और पिछले 9 साल में देश में 1,60,000 health and wellness center बन चुका है तो health and wellness center क्या कर रहा है देश के last व्यक्ति को पता होना चाहिए कि मेरी कोई health को problem है तो मुझे क्या जाना तो उसको जाना है health and wellness center पर जो government की विवस्ता है, private विवस्ता तो कोई भी हो सकती है लेकिन government के और से उसको यह assurity है कि आप health and wellness center पर पहुचेंगे तो वहाँ आपको primary treatment मिलेगी वहाँ आपको primary treatment मिलने के बाद आपको secondary care के लिए कहा जाना है जो आवशकता लगी तो उसको कहा जाएगा कि आपको district hospital पर जाना है secondary care के लिए और फीर भी ऐसा लगे कि उसको और tertiary care के आवशकता है तो इस district place पर ही कैसे प्राप्त हो और उसके अलावा देश में 22 M's तैयार हो रही है 16 M's ओर्डेडी चालू हो चुकी है तो वहां हर स्टेट में हर नागरी को नस्दीक से नस्दीक के स्थान पर उसको tertiary care health facility अपने ही स्टेट में मिले उसके लिए भी हमारे government ने सुनी चित किया है मतलब health को एक अलग द्रश्टी कोण से हमें देखने के आवश्च रखता और मेरा मानना है कि health sector में हम दुनिया का model accept करें जरूर नहीं है सभी देश का population अलग है climate अलग है उसका disease अलग है उसके आर्थिक स्थिती अलग है तो हमें health का model यह हमारे देश की स्थिती के आधार पर बनाना चाहिए और यह हम बनाने की कोशिश कर रहे है और उसमें हम सफल जा रहा है जी बहुत बहुत भनेवाद पानेवाद आपका एक मुद्धा जो बार बार उचता रहता है ऐसी सभाव में और वो एक विशय को ले करके है जो कि बहुत ही महत्पूर्ण है जो स्वस्त भारत स्वस्त भारत के अभियान में जैसे टीबी मुक्त भारत अभिान, ये भारत सरकार ने इसको आरम किया है और हलांकि देखा गया है कि बहुत से इसकी जो नमबर्ज हैं वो कम भी हुए है लेकिन अभी भी हमें वो स्थान नहीं मिला कि हम कैसे के कि हां आज भारत जो है वो टीबी मुक्त है ऐसा शायद कोई अभियान है कि शायद 2005 तक ये हो जाए तक सम्पोगी इस और कितना एक चौथाई कहते हैं दुनिया भर में एक चौथाई जो टी बी विक्टिम्स हैं वो भारत से हैं वो भारत में और ये क्यूं होता है पता नहीं क्या है बहुत से लोग कहते हैं कि इस वज़े से हुआ है इस वज़े से हुआ है कई बार ये धारना थी टी बी को लेकर की वो गरीबों में होता है क्योंकि वो एसिस्थान पर रहते हैं जा रहा है लेकिन अब कहने में सर मुझे थुड़ी आपती हुरी कि हर सबह में हम अपना ही उधारन देते रहते हैं को भी टी बी हो गया था बैठे बैठे और प्हुआ है कि लोग डर जाते हैं थे अरे टी बी हो गया अब तो खतम भया कहीं जाना पड़ेगा लेकिन हमने इलाज शुरू कि अपता लगा और इलाज हो गया आज हम आपके सामने हैं, हम टीबी मुक्त हैं, तो इसी तरह हम चाह रहे हैं कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि भारत टीबी मुक्त कब होगा, पॉलियो मुक्त तो हो गया है, अब टीबी मुक्त भी हो जाए तो पॉलियो मुक्त आपका भारी योगदान रहा है, जो आप किसी तरह की सभाओं से उसका परणाम होता है जे सवाल है अमिताब जी ए देश के सामर्थ को समझना एक देश में बहुत सामर्थ है लेकिन उसको अपना मोडेल देना होगा फूर एक जमपल स्वास्थिक सेक्टर एक ऐसा है हमारे लिए स्वास्थिये कॉमर्स नहीं है इंड जब आप देश के नागरिक को प्रेरित करो उसको दिशा दो तो कैसा आउटपूट निकल सकता है उसका एक्जमपल में जो आपने विशेच छेड़ा है कि देश कब टेवी मुक्त बनेगा देश को टेवी मुक्त बनाने के लिए सरकार के और से आज तक आजादी के बाद स आज तक प्रयास होता रहा लेकिन जैसे आपने कहा कि सफलता मिलनी चाहिए एसी नहीं मिले दूसरा उसके लिए प्रयाप्त मातरा में मेडिसीन भी है वो ट्रिटेबल है ट्रिटमेंट हो सकते है इलाज हो सकता है स्वस्त हो सकते है लेकिन भी टीबी का केस बढ़ रहा है स ग्लोबल गोल है कि देश को 2030 में विश्व को टीबी मुक्त होना है तो मोदी जी ने कहा कि हम 2025 में देश को टीबी मुक्त करेंगे यह बात को पूरा करने की एजे हेल्ट मिनिस्टर मेरी जिमेवारी है कि हम क्या करें मैंने एक डिजिटल प्रैट्फरम बनाया निक्षई मि रपोर्टर और मैंने उसके पर आःवान किया मैंने कई इंड़स्टिज के साथ कंसलटेशन किया पॉलिटिकल पार्टियों के साथ कंसलटेशन किया और मीडिया के मध्या से पब्लिकली कंसल्टेशन किया कि मैंने एक डिजिटल प्रेटफॉर्म बनाया है वहाँ सारे टीबी मरीज मरीज कौन से ब्लोक में कितना है उसका सुची दी है नाम नहीं दिया है सुची दी है और सभी टीबी मरीज के पास मैंने सरकारी लोगों को भेजा मेरा हेल्थ कर्मियों को भेजा कि आप जाओ और उसको कहो कि आपको कोई गोद ले तो आपको दिक्कत नहीं है न तो ये से कूल मिला कि उस वक्त चवद लाग टिबी मरीज थे उसमें से दस लाग टिबी मरीज ने कहा कि हमें कोई गोद ले ले तो हमें कोई दिक्कत नहीं है और मैंने प्लेट्फॉम पर रखा कि जो गोद लेगे उसको क्या करना है उसको होसला बढ़ाना है उसको मिलना है तो उसको प्रोसाहित करना है कि आपको regular medicine लेना है, सब्ता हमें एक बार call करके पूछना है और nutrient के अभाव से टी भी जादा हो जाने की भी सुमभावना होती है तो उसको nutrient food मिले उसके लिए kit बना के महीने में एक बार देनी है, nutrient food kit मेरा एक आःवान पर मुझे खुशी ओ रही है देखोए देश की क्षमता और सामर्थता नब्बे हजार लोग वो एंजियो के रूप में, इंडस्टीज ग्रूप में रूप में, इंडिविज्विज्वल के रूप में, पोलिटिकल पाल्टी के रूप में, मैंने कहाँ छोड़ दो अभ्यान देश का है वह ऐसे नब्बे हजार लोगों ने टीबी दस लाग टीबी पेशन्ट को तीस दिन में गुद ले लिया, ऐसे सभी हेल्थ सेक्टर में, नोट ओनली फो हेल्थ सेक्टर, बट देश के लोग भागीदारी और सहकारिता, एक दूसरे को मदद करना, सहयो करना, अपने से निचे वाले लोगों क साथ खबे खबा मिला के खड़ा रहना, एह हमारा संसकार है, और उसको हम साथ मिले के आगे बढ़े, मैं मानता हो कि देश दोजार पच्चिश के अंद तक टीबी मुक्त हो जाए, बहुत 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 सही बात कही आप, जी, एक सवाल लेकिन मंडविया ज यह सोचने से पहले मेरे जहन में मेरे मन में यह सवाल उठने लगता है कि मेरा कितना खर्चा हो जाएगा, मैं अफोर्ड कर पाऊंगा भी या नहीं, इस चीज़ को लेकर कि क्या यह सरकार जब पॉलिसी बनाती है तो आपके मन में यह चीज़ बहुत एहम रहती है, देखो यह पहले विचार आना ही चाहिए, क्योंकि बीमारी कभी किसी को पूछ के नहीं आती है, वो गरीब के यहां भी आती है, अमीर के यहां भी आती है, लेकिन कोई अमीर परिवार के यहां बीमारी आती है, तो उसके जैब में पैसा होता है, और वो अपना अच्छी का खर्च होगा उसकी पेर के निचे से जमीन खिसक जाती है दईने एक दीन की मजदूरी करके खाने वाला व्यक्ति के यहाँ चार लाग का खर्च करने की कोई व्यवस्ता नहीं होती शावकार भी उसको पैसा नहीं देता है क्योंकि उसको गैरेंटी नहीं है कि वो वापस देंगे कि नहीं देंगे आज आपके धारावी में एक गरीब परिवार के व्यक्ति का इलाज आज एक अमीर परिवार के व्यक्ति का इलाज जिस होस्पिटल में होता है यह होस्पिटल में अमीर परिवार के व्यक्ति का इलाज आईश्मान भारत हो आज स्वास्थे के लिए गरीब और अमीर का भेद मुट मिट गया है दोनों व्यक्ति को एक ही अस्पताल में एक ही लेवल का करके योजना है वोग अच्छा है जब हस्पताल पहुन जाता है मरीज उसका एलाज हो जाता है पर कैंसर हो या काडियाड डिजीज हो एक arises करके ऋकी जाक वार बात नहीं है उस और ऐन अगर उसके शहर में नहीं है बाहर जाना तो उसके डियली वेजिस है ना वो अटक जाते है जिसके कारण उनका परिवार फस जाता है जिसके कारण बहुत लोग जा नहीं पाते जाने का ट्रीटमेंट का आप्शन होने पर भी वो जाके उसको इसको इस्तमाल नहीं कर पाते है मैं आपकी बात समझ गया एक और बात सर प्लीज दूसरी बात है आने जाने का खर्चा तो अगर सौ किलोमेटर दूर पर गाउं है कैंसर आस्पिटल जाना है आना जाना आना जाना का खर्चा उठानी पाते हैं कभी हस्पिताल सपोर्ट कर पाता है कहीं नहीं सपोर्ट कर पा कि जो हमारा Health and Wellness Center है ना वहां टेली कंसल्टेशन की सुविधा खड़ी की है टेली कंसल्टेशन के द्वारा उसको प्राइमरी इलाज और सेकंडरी इलाज के लिए कोई भागदर्शन चाहिए तो आप जैसे डोक्टर के साथ वो सिधा टेली कंसल्टेशन से जूट जाता है और वहां जो कम्यूनिटी हेल्थ ओफिसर उसके साथ बात कर लेते हैं और वहां से बोलते हैं कि यह इलाज कर लो और जब उसको दिखाने जाना है प्रत्यक्ष होस्पिटल जाना है तो उसके लिए कई स्टेट गवर्मेंट अपनी और से योजना चला रही है कि उसको अस्पिताल पहुंचाने के लिए भी खर्च दे आईश्मान भारत योजना की इंप्लिमेंटेशन करने वाली अस्पिताल भी उसको आने जाने का किराया दे देती हैं उसको हर सुमभा और कोई भी योज ना है हम गवर्मेंट के और से माइंड ओपन रखते हैं जब जब हमें सुजाव आता जाता है अनुभाव मिलता रहता है यह करना चाहिए और एक्जम्पल हमें आता था सुजाव कि उसका पैकेज बढ़ना चाहिए एन पहले में होस्पिटल जादी बढ़नी चाहिए जो ह हमें स्वयम उसका रिव्यू करता हूँ ताकि गरीब लोगों को मदद कर पाए हम एक अलग अलग की कंट्री है वह हम हमारे घर के द्वार पर के बढ़ना लाब की बात नहीं करते है हम यह संसकार के वाहक नहीं है यह संसकार की विरासत नहीं है कि हम क्यबल अपना ही सोचे COVID में तो सब लोग अपना-पना सोते थे लेकिन हम इस विचार के वहाँ के हम हमारे घर के द्वार पर लाब भी लिखते है शुब भी लिखते है मेरा कल्यान हो, कोना चाहिए प्राणी मात्र सोचेगा अपना कल्यान करने के लिए दुनिया की सारी सब्यता अपने बारे में सोचेगी लेकिन हिंदुस्तान एक ऐसा देश है जिसके ए 1.4 बिलियन पोपुलेशन ऐसा मानती है लाब और शुब मेरा कल्यान हो लेकिन सामने वाले का भी कल्यान होना चाहिए नतीजा यह निकला इतने बड़े देश में सरकार के और से जितना हुआ इतना सरकार ने किया NGO के और से जितना हुआ इतना NGO ने किया लेकिन हम सब लोगों ने भी ध्यान रखा कि हमारे पडोस में कोई भूखे नहीं सुए है उसका हम सब लोगों ने भी ख्याल रखा और COVID crisis के सामने हम successfully लड़ पाए बहुत अच्छी बार मैं एक और प्रस्टर प्रवीन चंद्राजी से एक तो आपका बहुत बहुत सागत मानिवर सारी एक बहुत ही दर्दनाक चीजें जो हम आरे सामने कई बार आते हैं आज कल आज कल खास दोर से हम देखते हैं कि लोग जो हैं वो दिल की बिमारी से उनका दिहान्त हो रहा है और डाइबीटीज से और इस और ये हम समझ में नहीं आता सार क्यों हो रहा है कई लोग जो हैं अलग अलग धरना हैं उनके मन में चल रही है की ये COVID की वजये से हो गया है या इसकी वजये से हो गया है या काम का स्ट्रेस है लेकिन हाट डिजीज जो है आम तोर पर नौजवानों के साथ नहीं जोड़ी जाती आज कल आम देख रहे हैं लोग साहब की बहुत से नौजवान जो हैं अचनक उनका हिदे जो है वो बंद हजाता है उनका स्रिक्वास होजाता है तो Shi Young Good kidney नो थारी हो रहा है क्यों इतनी कम उमर में एक तो हारट डिसीने बड़ रही है और ये डायबीटे इसको कैसे इसका समाधान आए तो इसको कैसे क्यों इतना बढ़ रहा है इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि हम लोगों की जीवन शहली बदल रही है लाइफस्टाइल, इसको हार्ड डिजीज को लाइफस्टाइल डिजीज भी कहा गया है लाइफस्टाइल मीन्स बोथ मेंटल और फिजिकल तो मेंटल स्ट्रेस सबसे पहले बात करते हैं एक स्टेडी भी हुई थी जिसमें देखा गया कि जो मानसिक तनाव बढ़ता जा रहा यंग स्टर्स में especially because of the race towards materialism जिसको कहा गया है towards urbanization उसकी वज़े से mental stress बढ़ रहा है और मानसिक तनाव जब बढ़ेगा तो heart disease होगी उससे दूसरी चीज़ यह है कि physical in activity physical in activity बहुत कम activity कम होगी लोग टहल ले नहीं जाते एक्सिसाइज नहीं करते और यह माना गया है कि अगर कोई आदमी 45 मिनट हफते में चार या पांच दिन वाक कर ले वही उसके लिए काफी अच्छी exercise हो जाती है जैसा कि आपने बताया sugar यानि diabetes, high blood pressure यानि कि hypertension और तीसरा high cholesterol यह तीन चीज़ें जो होती है, यह silent killers है सरी क्या इस lifestyle जिसकी भी बात हुई थी अभी, lifestyle से भी प्रभावित हो सकता है जे, वो क्या खा रहा है, क्या consume कर रहा है सो lifestyle change करने से यह बहुत ही clear है इसमें कोई खर्चा नहीं है, कोई जाच नहीं है, कुछ नहीं है 90% of heart deaths can be prevented just by lifestyle control खाने पीने की अपनी दिंचर्या से, अपने exercise से, और smoking ना करने से 90% people can just avoid a heart attack and survive We have Dr. Sishaya here today and I know here, Dr. Sishaya, we always keep saying and we need that the time India is the diabetes capital of the world, yet we possibly don't take it seriously enough as we were just discussing. What has changed in India since then? Since you've discovered that we need to move towards… Not only in India sir, all over the world, diabetes epidemic has become pandemic now. So India is definitely overshadowing even China now. The most important thing I want to share with you, the perversion of diabetes is not that easy, not because by taking what you call detection of diabetes, B diabetes, dyslexia diabetes, all these things are useless. They are only unnecessary spending their time and money in going around all over the country, screening and doing the other thing is possible. So what I am, what my concept is, I think I wrote also our Honorable Minister long time ago, one year, one year ago, the primordial prevention of diabetes. That means if child should not develop diabetes in the future, it is possible. In the last decade, David Barker told from United Kingdom that fetal origin of other diseases, everything says fetus, others whom, it is very important. So one may ask me, sir, why genetic? Why not genetic? No genetic. It is not possible. Most important, epigenetic. Genetic may be there, it cannot produce diabetes. The present concept is, since neonatology is here, 8th week itself you must check. Not at 12th week, an old book says, first trimester, that's all gone. Why I am telling 8th week? Because 10th week is the time. This is very, very important message. 10th week, if mother blood sugar, would-be mother blood sugar, crosses 110 milligrams, what happens there, unfortunately, that 11th week, fetal beta cell start increasing insulin to manage the maternal blood sugar. Once child starts secreting insulin, it will never stop, it will go on the sub. So ultimately they develop, what we call, gestational diabetes mellitus. Once she does a gentleman, a child also will become diabetic. If I just want to come across to you, Dr. Sadio, you work in the tribal population in Wayanath and Kerala, and lifestyle diseases are often thought as an urban phenomenon. But now we are seeing that this is a lot in rural India. When I went there 50 years ago in Wayanath, they were living separate life away from the mainstream, but they were happy. What we say today is organic food. They will take organic food, which is made from them. They will go to field. What we say exercise, you do exercise. So they were 24 hours having a very healthy lifestyle. But because of this new encroachment into their life, and we are trying to tell that this is the new, better way of life. That is actually affecting their lifestyle, and this lifestyle diseases are increasing in tribal health. In tribal health, I will add that we are working on a sickle cell disease, which is a genetic disease. And one of the, our prime minister, main program, it was declared that by 2047, India will be made free of sickle cell disease. Our honourable minister is also involved in it. So Vivekan Medical Mission and we are working in Wayanath for control of this sickle cell disease, which is prevalent in tribal communities in India. And it is a genetic disease transmitted from gene first generation to next generation. So there is, at present, there is no national registry, and no, it is not notified disease. So I will request minister to say that it is declared as notifiable disease. So that all the patients or the expectant mothers, just like diabetes, if we test the sickle cell disease, then the marriage, pre-marriage counselling and passing the disease to the next generation can be prevented. Thank you. The question is so much. To do the effort and focus on the time. Yes. Italy has a sickle cell disease. Japan has a sickle cell disease. Yes. Why can't it happen in India? Yes. In India, in 278 districts, PAL state, 7 crore tribal population, we have to screen it. We have to screen it for 3 years. Yes. As I said, when I launched the sickle cell elimination mission, I was given that I have to understand the value of the population of the population. Yes. So, when I was born in the majority of the population, I would say that I have to get the card. Yes. केरियर केरियर है तो 50% आपका बच्चे को सिकल सेल गरस्त होने की संभावना है दोनों पोजिटिव है तो रेड आएगा आपको नहीं शादी करनी है शादी की तो बच्चे पैदा नहीं करना है एक बार लोगों में ये अवेडनेस आ जाएगी तो करेंगे ये देश में हमने कई अभ्यान सक्सेस्पुली चलाया है तूसरा मैं भी उसको मोनिटर करूँ इसलिए डिजिटर रजिस्ट्री होने आवश्च है कोई भी डिसीज हो भारत सरकार के डेशबर पर पता होना चाहिए इस्टेट को पता होना चाहिए और जनता को भी पता होना चाहिए ये करते बहुत है दो कि अभू कि ऐस्टेट काहिए अवा की तॵेगर तियुको १ सुट्री मिया अभ्यू रचलाइट चाहिए और अटि रिसे Θ least, कि ऊभ्यू अबदे़ को ब्यू सिरूट आपकाट तयू प्रूा की आपक्रिकर लाव फथा बहू घस्ट that gut health also provides an access to several other diseases and more importantly sometimes your mental health as well. Maybe if you can just elaborate on that, Dr. I think as a gastroenterologist, we realized earlier that gut health is very important to maintain rest of the body. Like Dr. Praveen was saying cardiac… cardiac heart also is controlled by the stomach, the gut. In fact, our ancient… we used to have in the text saying that everything comes from the gut. That's true because the gut has lot of bacteria which produce all our food is digested by the gut. Bacteria send all these chemicals to the body and these chemicals control every activity of the body. The heart rate, the blood pressure, the mental health, everything is controlled and any changes in the lifestyle, decreased exercises, abnormal food habits, smoking, alcohol, everything affects the gut microbiome causing dysbiosis in the gut and this problem. And one important thing we noticed is that fatty liver disease which is part of the liver is part of the gut is affecting thirty percent of the Indians, thirty percent. Really? Thirty. Whether you stay in the village, whether you stay in the city, it's same. The fast foods, we think that fast foods are calories causing the problem, no. Fast foods have additives and preservatives which is causing the problem. They have certain elements inside the fast food which is… Fast foods have got like titanium, they got some phenols, all these are preservatives and it's not the calories… And they harm the body. And they harm the body. It's not the calories. These fast foods will change the bacteria, will cause damage to the gut, will cause damage damage to the liver. In all western countries, these preservatives, additives are very strictly controlled. Only sixty of them can be used. I don't know about the Indian law, but I request the Honorable Minister, aap kuch karsake iske liye ki fast food additives or preservatives food mein regulation leke aake ki ye certain only safe ones are given. And unfortunately, in India, we are not only becoming the diabetic capital, but we are becoming the capital for fatty liver disease. And this fatty liver disease leads to cirrhosis of the liver, liver cancers, highest number of liver cancers in the world are in India. And we are genetically prone for fatty liver. So unless we control this, diabetes is okay, heart disease is okay, but fatty liver is going to kill many Indians. If we look at the gut microbiota, then when you are born, you are born with a normal gut microbiota, if you are born by the normal vaginal delivery instead of caesarean section. If you are breastfed exclusively for the first six months, your first epigenetic normal microbiota is written. You are less likely to become obese. You are less likely to develop the lifestyle diseases. So actually, you know, we have to start right from the beginning. So it has the strength to tackle all these things. Yeah. So actually one very important message to the public would be that if you want your child to have a normal healthy start, exclusively breastfeed for the first six months, provide an environment which is supportive. You know, like in our public places, we are not very supportive about the breastfeeding. I know. You go to the west, you know, women breastfeed even in the trains, local trains. It is a better lifestyle. I think what Dr. Clare says is right. There are three things to determine the gut health in a child. One is vaginal delivery, second is breastfeeding, third is no antibiotic should be used. Yeah. To follow these three, our children will start having a healthy gut. It is a problem socially. Our stomach is very strong. Everything will be affected. And everything will be fine. We are listening to that if we take a blade, it will fall off the stomach. But you know, when there are social things like this, so then you are tempted to start eating stuff which is not going to be healthy. Yes, sir. I feel that people are very nervous. People say that the wooden stone is all in the same place. Yes, all in the same place. Yes, all in the same place. Yes, but it does not happen. It does not happen. Mansook Mandavayi Ji. If you are made, what is made, what is traditional food, what is your food, which is your food, that is not something else. The state is being said. The state was talking about the state of the state. You should be eating and eating and eating. What we eat. Sir, there is some, or a sense of that, sir. There is some, I feel, historical feeling. You go to any different state. The food will be different. Different. Kuchh toh soth samajh karke, Yes, sir. Wohan par woh khanah bana hoogah. Jyokhi ab traditional food ban gaya hai. Ban gaya hai. And, wohi loog chahate bhi hain. And, wohi loog joh khate hain, sir, wohsse soth rate hain. Khaihin na khaihin sir, sar, sadiyao se, Yeh baat chalti rahi hoogi Ki, is jaghahin pere, is prant mee, Is tarah ke watawaran me, Is tarah ke climate mee Yeh khaiya hojan. Yeh khaiya hojan. Us tarah ke padarth banty hain. And, sir, Hom loog maantay hain. Sir ki, jabhi bhi hem loog koji traditional khanah khaate hain na, हमें बड़े संतुष्टी होते हैं है की नहीं? क्यों? सर वो हमारे अंदर है जी हमारी जीन के अंदर है तो ट्रडिशनली जो डाइट सौसंद्स आई एच रिजन में इट इस नेट फो अधर पर्टिकलर रिजन पर्टिक्लर टाइप अक्टिविटी जो वेदर है और जो डाइजेशन अवर्थिं इस मिक्स तो लोकल फूट जो लोकल फूट जो मिलता है यहां पर सब लोगों ने अपने अपने सुझाओ दिया है और बहुत कुछ बताया है एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं और म जानकारी है तो इसको लोगों तक कैसे पहुंचाएं इसके बारे में बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए नमस्कार एक बार फिर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं एंडी टीवी डेटॉल बने का स्वस्त इंडिया हम नवे साल की समाबती की ओर बढ़ रहे हैं और जल्द ही भारत में स्वास्त को लेकर सबसे लंबे समय तक चलने वाली टीवी मुहिम दस्वे साल में परवेश कर जाएगी मेरा इस मकसद पर बहुत गहरा एक भरोसा है और इसलिए मैंने एंडी टीवी और डेटॉल से हाथ मिलाया है ये बिलकुल सही समय है याद दिलाने का कि हम दोहजार तीस तक निर्धारित सस्टेनेबल डिवलिप्मेंट गोल्स यानि की टिकाओ विकास के लक्षों से केवल साथ साल दूर होंगे और हैं अगर हम सब को संपूल स्वास्त महया कराना है और उसको चाहते हैं कि वो हो जाए हमें देश भर से हर किसी की आवाज को सुनना होगा हर किसी की कहानी सुननी होगी और इसलिए बनेगा स्वास्ति इंडिया के दस्वे साल में हम ठीक इसी काम पर ध्यान देंगे हम अपनी कलम और अपने माइक जिससे हम बोलते हैं और कह रहा हैं कि यूवा लोगों के हाथों में सौंप देंगे उन्हें प्रेरित करेंगे कि वो स्वास के भ्योरे जल्द ही बनेंगे स्वास्ति इंडिया की वेबसाइट तक आईएगा उसे और इसलिए देखते रही हमारा ये कारे को धन्यवाद मंसुक मंडाविया जी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ अभी अमिताब बच्चन जी जो कह रहे हैं हेल्थ जर्नलिजम स्वास्त के बारे में पत्रकारिता अक्सर ये माना जाता है कि हेल्थ बीट एड्यूकेशन बीट ये जर्नलिजम में कोई बहुत बढ़ियां बीट नहीं हैं जब तक कोई बढ़ियां पुलिटिकल स्टोरी न लेकर के आओ तक दर्शक भी रुची नहीं रखेगा लोग भी नहीं देखेंगे लेकिन आज इस मुहिम की घोशना हुई है कि स्वास्थ पत्रकारिता को आगे रखना है और उसको ब्यूरो बनाने उसके बारे म पहुचाया जाए इस मुहिम के बारे में आपका क्या विचार मैं कहूंगा कि आज तक जो होगा होगा लेकिन पोस्ट कोविद एरा बदल गया है अब भी स्वास्थ भारत के लिए या तो स्वास्थे के लिए पत्रकारिता के लिए प्राइडिटी हो गई है मैं विक में ए स्वास्थे के लिए जागरूत हुआ है एसी स्थिती में स्वास्थाई पत्रकारित्वा एक महत्वपूर्ण विशय बन चुका है और जो आपका कारक्रम है ने बनेगा स्वस्थ इंडिया और मैं तो पहले आपको बदाए दूँगा कि आप 10 साल तक ठीक पाई रुवात् अच्छा देता हूँ आपका समय है जी बहुत बहुत धन्यवाद अमिताब बच्चन जी को भी और रेकिट को भी जो इस भागीदारी में हम लोगों के साथ रहे और 9 सीजन पूरे हुए है और 10 कि अब बात चलोई है जब 2 अक्टूबर 2014 को दानमंत्री ने स्वच भारत अ सीजन और आप सही कह रहे हैं हिल्थ मिनिस्टर साहब कई चैनलों ने प्रयास किया है लेकिन फिर छोड़ दिया यह 10 साल अब शुरू होने जा रहा है अंडी टीव यह दूशन फूर डॉक्टर कान पूसर यह वोकिन रिमोर्ट अरियस और आम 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 वैन मुटर पर आम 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 घोल को तो दोल को भी इनिरियस से कहत शवटों का सैंडिनृम मुट वाश्तार कि पूनिती तौर्ट इस ने दियर लूराज विंदर्ट जुलार के आम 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 आमने मौध भूसर बाहर क्यूना इसwn जूब टार आम एम मेल मे हैं हम आश्राओं के साथ काम करते हैं and some of these आश्राओं are just about 8th class pass लिखना जानती नहीं है computer नहीं चलाना जानती है उनको सिखाने से हमारे offhand I remember एक एक छोटे से गाउं में किसी महिला के स्थन में एक छोटा सा गाठ हो गया हमारे इलाके में average breast cancer का size 10 cm एक नारियल स्थन में लेके आती हैं इतना बड़ा होने के बाद कभी कभी फूट जाता है आशा लोगों के साथ हम काम करते हैं आशा को हमने सिखाया कि स्थन में कोई guilty होगा उसको doctor को दिखाना है इस महिला ने आशा से some confidence में बताया कि मेरे स्थन में एक छोटा सा guilty है hospital नहीं आना चाती थी महिला ने उसको convince किया उसको आने जाने का खर्चा उठाया और आशा महिला को hospital तक ले के आ गई we investigated we found a cancer we treated her and that is to my thought a very very impactful journey a lady who's very basically little educated because she is empowered with knowledge could bring about change the other thing I want to add as part of this conversation is see sub logane baat kya india is changing from transforming from a developing to a developed country amare bimaariya be from infectious diseases to lifestyle diseases mein badal rahi hai lifestyle में अगर आप cancer को लेंगे the causes of cancer 70% of cancers are caused by tobacco smoking or chewing by arayka nut supari alcohol poor dietary practices lack of physical activity and some infections and inflammations अगर यह चार पांच कारणों को देखेंगे 70% cancer को हम रोक सकते हैं and we are a country that needs resources for so many things yeah cancer को छोड़ दीजिए cancer से कई गुना ज्यादा है diabetes hypertension heart disease stroke COPD तमाम other non communicable diseases heart attack का का कारण लेंगे tobacco alcohol diet exercise stroke का का कारण लेंगे tobacco alcohol diet exercise COPD का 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 कारण लेंगे diabetes का का कारण लेंगे hypertension का का कारण लेंगे aneurysm का tobacco alcohol diet exercise are a cause for so many non communicable diseases the one cancer prevent करने जाएंगे we are actually preventing all of these we are promoting health in the community and for a country to grow and prosper we have to be secure and we have to be productive only a healthy nation can keep itself secure only a healthy nation can progress can be productive and to keep ourselves healthy is a national responsibility is as patriotic a job as protecting the country in the borders yes hum sabka sabka fars banta hai to promote health it does not require a doctor or a nurse or a medical institution every one of us the asha can do that every one of us can do that and that is my learning from her yeah and that is what i think we should promote absolutely ah mani manti ji aip se eek aise ahi sowal puchna cahar raha hai hai aap nai dekha ho gha baut sarai yaha pere widdwan baithe hoi hoi hai kya kya chikitsa may and baut sari baut sari baut sari baut sari baut sari baut sari a chy kis tarah se health ko lye karke aage kia a sambhab ho sakta hai ki eek serkar ki torf se eek health council bin ya haa bait kar ki loog vichar wimersh करें कि किस तरह ये बिमारी है, इसके साथ कैसे जुड़ा जाए, कैसे इसके साथ हम को इससे हम दूरी पास सके हैं, इसका इलाज कैसे होगा, क्या मैसिज हम से सकते हैं देशवासियों को, कोई ऐसा एक सरकार की तरफ से हेल्थ काउंसल लगाए. आपके बाद सही है, एक फ्ल में 13, 14, 15, 3 दिन के लिए सारे प्रती वर्ष यह होता है, सारे देश के सभी हेल्थ मिनिस्टर, हेल्थ विभाग के सारे सेक्रेटरी, एक्सपर्ट एंड एमिनेंट परस्टनालिटी अफ इन हेल्थ सेक्टर, डॉक्टर्स, साइंटिस्ट सभी के साथ 3 दिन बैठते हैं, औ परतमान डिसीज, डिसीज का सलुशान, बढ़ते हुए डिसीज, यह सब के बारे में बहुत डिटेल डिसकुशन होता है, तो जो हम लोग वेवस्था भी बनाई है, सब भी को कमपाईल करके उसके पर चिंतन बैठक करने, तो एसी प्रती वर्ष एक चिंतन बैठक करते हैं चिंतन बैठक में सबी जगह से आये हुए बिंदु पर विचार विमर्ष करते हैं, और सबसे पहली प्रात्मिक बात है, देश को समरुद्ध करना चाहते हैं, तो देश के नागरिक को स्वस्त करना होगा, स्वस्त नागरिक, स्वस्त सोसाइटी का निर्मान करेगा, स्वस यह इनफ नहीं है, लेकिन उसको हॉलिस्टिक अप्रोच के साथ देखना पड़ेगा, मैं अस्पताल खोल दू लेकिन डाक्टर ना हो तो, नाव साल हुआ, पहले है, साड़ा तीन सो मेडिकल कोलेज थी, अभी साथ सो साथ मेडिकल कोलेज हो गए, तीन साल में डबल हो चाहिए, मुझे डॉक्टर चाहिए, तो मुझे डॉक्टर की सीट बढ़ानी होगी, MBBS की सीट बढ़ानी होगी, केवल 54,000 सीट थी, आज एक लाख 7,000 MBBS की सीट है, मैंने तई क्या है, यूजी, पीजी, दोनों सीट सेम हो जानी चाहिए, और हैल्ट सेक्टर में एक कॉम् 50 साल में देश में ऐसा कोई पेंडामिक आये, तो मेरा देश उसका सामना करने के लिए सज्ज होना चाहिए, क्या करना चाहिए, 64,000 करोड का नेशनल हैल्थ इंफ्रास्ट्रक्टर मिशन लॉंच किया, उससे हर डिस्टिक में 100 करोड रुपया का खर्च किया जाएगा, ता यूनिट हो, जहाँ ऑक्सिजन फ्लो पर्मेनेंट हो, जहाँ वेंटिलेटर हो, जहाँ ओल टाइप ऑफ क्रिटिकल केर की फैसिलिटी हो, हमने तहीं किया और काम चालू कर दिया, वेट करने का समय नहीं है, यह बहुत महत्पूर्ण बात है इस तरह कि अगर कांसल सरकार की तरफ से बने काम हो, मैं आपको बताओं क्या हो रहा है मेडिकल फील में एक और चीज हो रही है, जब से इंटरनेट आया है, कोई भी बीमार होता है ना, वो सीधा जाके इंटरनेट को बोलेगा, भाई हमको यह बैमारी क्या इलाज होना चाहिए, और वो बता देता है I mean, you know, so somehow, तो हम कह रहे हैं sir, वो कि अगर इस तरह से एक मेडिकल टीम बन जाए, और वो सब जैसे कि आप बता रहे हैं, वो सब रिसर्च करके रखती है, अब मैं आपको एक बाद बताता हूँ, कोविट के समय में, क्या हुआ था sir, और जितने भी महान डॉक्टर्स बेट सब्टास्तिक कि आपनि जापनिक उचेश्टीख दोक्तर मुट्री उचेवरी उचेवर कौमी चेवर कर्या इस तरह से एक मिल जूल करके एक ऐसी संस्ता बन जाए, सर्कार की और से यासे ऐसे स्यमुट्र। वो लोग जा घर के इनसे सलामशुरा कर सकते हैं एक साथ अगर काम करें और रवी मैं आपसे भी सवाल पूछना चाहोगे जिसे अमिताब जी बात कर रहे थे मंदाविया जी से how do you think a body like this will help planning interventions and programs on ground especially because so many of the programs which we've been doing in the past so many years they are based on public private partnerships is based on public, private partnerships all over the country thank you so much Ambika for asking me a question I will give you the example of our Honorable Prime Minister and our first season of那麼 qu하신 स्थिल्या जिसके अंदर हम लोग बात कर रहे थे basically कि हमें एक hygiene index बनाने की जरूरत है जिसमें dr इंद्रा भी हमारे साथ में थी आपके साथ में हमने hygiene index बनाया हा सर हमने एक city से hygiene index चालू किया था एक city से दो city 2 city से 10 cities 10 cities से 25 cities फिर हमें एक opportunity करने के बाद ने सवाच से परमाने पे कैसे चल गानुन इसका शुरुवात आप अब शुरुवात भी ऐसे उनकेम्स कोचीज की बात है सब है इस सब पूरे तेंग कोचिस की वन हेल्ट पे या हाइजीन पे यह बहुत बड़ा इंडिया का इंडिया का अपने पॉजिशन को अस्टैबलिश करने के लिए और इंडिया के पॉपलेशन के लिए क्योंकि यह 1.4 बिलियन पॉपलेशन है अगर हमारे पास में इतने ज्यादा लायक डॉक् हम एक ओगनेशन सेट अप करें अंडर यह लिए काइंड फिंक टैंक जो की वन हेल्ट के जो इसूस हैं जिसके में हाइजीन भी इसू है इंवार्मेंट भी इसू है इन सब को साथ में लेके डिसकॉशन हो एक सर दूसरी बात यह भी है कि हमने मैंने सर अराउंड फाइव पहले रेकिक ग्लोबल हाइजीन इंस्टीट का सापना किया लंडन के अंदर जिसमें एम्स के जो डॉक्टर है डॉक्टर गुलेरिया ही वाज़ पार्ट अफ दाइग सारे जो कॉंटिनेंट से हर कॉंटिनेंट से एक एक डॉक्टर को लिया मैंने सर उस पूरी कांसिल को ह अब यह उनिवर्सटी के साथ में हमने एक सटी पुबलिश किया क्लाइमिट चेंज और डायरिया के ऊपर क्या इसका इम्पेक्ट है वेसा फॉस्टी ने वर्ल्ट विच केम उट व्ट व्ट विच वेरी इंटरस्टिंग पहले यही देखते थे कि जितनी बाहर आएगी त इसका स्टोरेज की इसूज उगे उसके वजह से क्या डायरिया के किस बढ़ेंगे के नहीं बढ़ेंगे तो हमने मल्टी कंट्रीय स्टडी किया सरे यह के साथ में यह इल पबलिख के साथ में तो वैसे ही बोल रहा हूं कि एक धिनकिंग कोच्छिस का इक इसीचू थे हैं जो आपने कहा है बहुत अच्छा सोजाव है आज अलग-अलग लेवल पार काउंसिल के रूप में काम होता है लेकिन उसको एक फर्मलाइज करके प्राइवेट और गवर्मेंट दोनों सेक्टर को अकेठ्था होके एक ऐसा फॉर्मेशन आपका सुजाव है कि जो डिबेट और डिसकुशन के लिए परमेनेट हो उसमें नए नए लोग आते रहे काउंसिल के रूप में डिबेट डिसकुशन करता रहे एक्सपर्ट ऑपेनियन पर डिबेट होती रहे वर्ड में जो न्यू एरा है उसके पर डिबेट डिसकुशन न्यू इनोवेशन न्यू डिसीज न्यू स्टडी इसके पर डिबेट डिसकुशन होती रहे इसा एक प्रेटफॉर्म हम अवर्ष्य बनाएंगे अच्छा सुझाव है इजिशा में काम कर सको अब आज हमारे साथ इतने डॉक्टर्स हैं सब एक्लेम्ट है रिमें रेकोगनाई सब्सक्राइब गावर्में इंदा जी अगर मैं आप से सवाल पूछू हज आजए तो पूछ पूछू पूछ आजए अब एक्लेम्ट एफॉर्मारे को इंदेख अच्छा पूली। एक पूछ एप्टीज आजए रिमें पर इसके किनी हैंपुली। अचली अम्रिका थिए इस एक्सलें अड्सेहिंट साथू if you look into some of the problems that we have in the country, now I am from the public health sector, we find that, for example, diarrhoea, if you look into undernutrition, these are major problems which, as a matter of fact, is still worrying for the health ministry. These are issues, undernutrition is still continuing, though we are talking about other things. He is talking of cancer. Arsenic is a major problem in the water, which causes cancer in Assam, West Bengal, all the eastern areas. So, sir, an intersectoral coordination, because quite often health is blamed for issues, actually the causative factor does not lie with health department. It lies with other departments where wash, water, sanitation, hygiene, these are very important issues. So, sir, intersectoral coordination among various departments, so that there could be more positivity. Sir, we have been talking for a long time about intersectoral coordination, but if you look, it is mostly between departments and ministries. There never has been any independent, intersectoral coordinating body among experts. So, sir, I think this body here has experts from various fields, which can give a transparent, you know, not depending on what the government will say, but advising very independently, transparently to the government, giving open suggestions for new ways to be opened, for things to be continued, fields not to be continued. I think, sir, this would be an excellent body to give a sort of a way forward without any baggage. And secondly, sir, new ways, new methods, new ideas, new horizons can come up from a body like this, sir. A nice break to be seen, but you have been sitting here so long with your business. अपनी बात भी रखी, बताया कि सरकार क्या कर रही है, और यहां जितने डॉक्टर्स हैं, उन सब की बात सुनी, उनको आश्वासन दिया है कि किस तरीके से क्या क्या काम सरकार कर सकती है, इन सब चीजों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, इस कारिकरम में भाग लेने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, उमीद है आपको भी अच्छा लगा होगा इस कारिक्रम में भाग ले करके एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, अभी लोगा। अभी जितनाती हैं, ङ denड़ लोगा हुआ लोगा। सब्सक्राइबाए पर फूरी हैं शीजिए बाट्माश्यृू विट्टि अब्थे कॉट्टी की आप बाट्यू अप्तिक्ष लोग शीयुश्यू शीयुची प्ठीश रज चूंटेश्ट विट्ट लुट्रोग्य। इस विट्मुटीश्ट इस भढग्स इस था एकान्डुम्राद बस्तीम प्रादिटी इहां tut पुरी. पोल्दस स्थर्वी सोफ भर लदाक, फिर्स गयनकॉळोजसे सब्सक्रूबारा हैं, इुची थिती पर लदलो को बस्तीति ऑ्रादिया इंक प्रादिटी केुचे लिए प्रादिया प्रादिटेम्गीन हैं, when she began, there was a social stigma associated with women talking about their health problems. There was practically no awareness around hygiene and nutrition for women, especially pregnant women, nor the importance of maternal health. One of her key success stories is her work in promoting family planning and institutional deliveries amongst the conservative Buddhist population. अच्छी तरह से एक्षेप्टिया मगर उसको टाइम लगा काफी शरम करते थे किसी को पता ना चले मेंने फैमली प्राइब कर सकते हूं आपके लिए भी बोज काम होंगे आप उनको पढ़ा सकते हैं स्कूल बेश सकते हैं आप पुद सिया दियाब हो सकते हैं इसी तरीके से इसको टाइम लगा मगर बहुत है अच्छा रहा है इसको टाइम लगा मगर बहुत है अच्छा रहा है इनके ग्रेप इनकी जैसे लोगों से हाग से बहुत हैं तोक्तर लांडॉल has been conferred with the Padma Shree and the Padma Bhushan for a selfless service as Dr. Landall says it has taken a sustained effort खूंस बिस्स टूफ फॉर फ्लंग एर्म आइस, और अच्ट अबस्ट टो जो दिख फिल्व जोबिखे अवेर्श, और ऑ्र लंदोल्स ओन अमपथी, finding, communication skills and ability to understand language, conditions and habits that has changed the landscape of women's health in Ladakh. So Dr. Clare, Dr. Sering has worked on improving institutional deliveries in Ladakh but maternal health is still a huge and a very big challenge in India as we were talking earlier. what are the gaps that you feel that either need to be overcome filled or somehow dealt with so as women healthcare we're talking in the healthcare yeah as we were discussing that you know most of the maternal and newborn deaths they occur around the delivery that means 48 this way and that way so if we want to prevent those preventable deaths which is both maternal and newborn then we have to reach those unreachable whether they are in the far-flung hilly areas they are in the remote deserts or where healthcare is not penetrated or who because of certain reasons don't come to the institution because institutional delivery is one of the way to prevent those preventable maternal as well as newborn deaths and also I mean can there be a kind of a universality on all this because you know every different region yes has have their own thoughts and processes of how to deal with a medical situation many times somebody gets ill and say and they go back and they because they feel that there's not a universality of the medical help that he can get yeah so somebody living in Ladakh as we're talking of yes you know they have their own limitations yeah and not only limitations how can we overcome that yeah over there I think the only thing which can be done is to have some skilled birth attendant who can go to their homes and assist so whether it is a nurse at a district hospital or it is a ANM at the PHC who skilled not only skilled in doing the delivery but also in case the birth the baby doesn't cry or has difficulty in initiation of respiration is also adept with the art of resuscitating the newborn baby so like we need those skilled birth attendants who are not only obstetricians but also they are neonatologists and that kind of you know a health cadre has been developed in certain countries like we have example from Sri Lanka like in Sri Lanka though you know is not as developed as India but Sri Lanka could reduce the maternal mortality and neonatal mortality long back because you know they they could train their health professionals health workers the basic health workers the nurses who would cycle around and go to the remote villages for conducting the delivery they would carry the the kit as well as they would carry the the you know since we're talking about the community specifically like like dr. Clare told us about the marginalized doctor Sakdev if I can ask you you're working with the tribal population yes I was just wondering yeah exactly and you know yeah wanted to ask him how do you like when it's specifically you're dealing in sickle cell anemia or even I was traveling you know when I was visiting the tribal areas whether it's the Siddhi community the Kalbelia community you know the big issue dr. Sakdev for them is distrust of the modern technology they have their own beliefs their own superstitions how do you a lot of work in yeah and he's working with the Chetty tribe so that's what I wanted to ask him how do you deal with them because in the interiors how does he deal with the community their trust issues yes all every community as we were talking you know they have their own thoughts and ideas yes on or any kind of medical treatment and sometimes it's very difficult to argue with them or to tell them something which is like you know as I was saying universally accepted in the medical field yes everybody knows or tribal communities or rural communities actually there is gap between the modern medicine and their style of living when I went there 40 years ago actually they were not taking any medicines also not coming to hospitals also they don't believe that the disease can be cured by medicine they will believe that it is a god's curse or something fed and they will go to local healers or go to some puja like that so that was the first challenge when I went there to earn their confidence that when we go to them for treatment whether he believes in me so what we do we started mobile medical unit and swastamitra schemes we developed swastamitra that is health workers we trained the we contacted local persons made them have this local youth trend in first state health education and they we have got 125 swastamitra why not we have got one teacher schools 125 they are from the local community so they look after and help the local community to talk with them find out what is any illnesses are there advise them give them health education and if there is illness they are transferred to our hospital so our swastamitra is our link between the local community and our hospital so that is what it can be developed yeah you know many times like we had a huge problem in polio it took us almost eight years to convince people that you know this is very valuable lot of communities said you know you're actually poisoning us and we had to spend lot of time and energy in convincing them yes so I can well imagine what you all must have gone through I am sure you must be facing we have to feel at the work is so many people who have to deal with you as well as you know I am the health and the health and your mental health and the health and the health and health and science especially if you know what I am sure i cannot tell you about the health but i am sure i call it we will die if you put this but its not just covid i am in Rajasthan in the tribal community आशावकर ने मुझे राजस्तान में वोला और अधेपुर के पास ये भी नहीं की बहुत इंतीरियर था कि हम बच्चों को उनकी इंजेक्शन के बहुत मुश्किल से लेक आते हैं वो आना नहीं चाहते हैं तो आप ये प्रीजियर थीach है और ये इंजेक्शन एक आप जैस्थ करते हैं ये सवाई हैं शोवें आर इसलियर थनों नियुम्या है ने थेया थे आभिर जानात जारत वोला ये ऐख भी और थेवार्नराशन काउनेसन सुरर्ण प्रणिवक्न ये अर्चिनेंस आपटेशिस देखे आप से एक सवाल यह पूछना चाहता था देखे आई का जमाना है अब आपिशिल इंटेलिजेंस से फरजी वाड़ा भी होता है यह से डीप फेक्स आ जाते हैं गल को कोई सौफ्ट्वेर से किसी के आवाज में भी कुछ भी बुल वाले या किसी का चेहरा मौफ कर दे यह तो टेक्नोलिजी का दुरूप योग है बट आर्टिफिशिल इंटेलिजेंस हेल्प्स ऑल्सो टेक्नोलिजी हेल्प्स ऑल्सो सफदर जंग अस्पताल की कुछ रिपोर्ट हमने कुछ महीने पहले चलाई अपने चैनल में कि आप रोबोट ऑपरेशन कर रहा है यहां revolution है I must say and whenever there is a revolution there will be misuses also but it is a very good revolution because अभी एक study हुई थी हार्ट के सिलसले में एक एको कार्डोग्राफिक जाँच होती है हार्ट की तो उसमें artificial intelligence द्वारा रिपोर्ट को compare किया गया और जिन लोगों ने किया उसको अपस में control किया गया तो मालूम पड़ा कि artificial intelligence की रिपोर को दे देंगे क्यों क्योंकि medicine is a combination of two things art science compassion empathy तो artificial intelligence पे यह दो पार्ट अभी नहीं add हो पाए है कि how the computer or the robot will come back and hold your hand or pat on your back वह बहुत जरूरी है किसी patient की recovery की process के लिए इसलिए doctor की दरद तो भी पढ़ेगी artificial intelligence उस doctor को help करेगी that is the best part so the things will become much more predictable and much more reproducible तो गलतियां कम होंगी but end में मैं एक बार और कहना चाहता हूँ कि we are not living in a very pessimistic world we in India at this time are at a very good situation as far as the health is concerned आज से 25 साल पहले या 30 साल पहले जा हमने MBBS किया था अपना तब heart disease के लिए और कितनी बिमारियों के लिए लोग बाहर जाते थे out of India treatment कराने के लिए और हम लोग training करने के लिए बाहर जाते थे I got treated trained in France for this thing but today in India we can provide the best quality of care with the best medicines made in India and the best you know hardware जिसे stents हैं, valves जिसे सब इंडिया में बन रहे हैं, they are very good quality at a very low price so we are now in India at least as health is concerned we are in a very positive situation और हमारे पास पूरी दुनिया से पेशेंट साते हैं treatment कराने के लिए at one third or one fourth the price so this is what I wanted to end with that we are not in a very bad situation, we are in a good situation and doctors are coming to get trained by us in India Since we are talking about doctors, Dr. Kannan, how do we attract the right skill to the right place, how do we create an ecosystem that supports healthcare professionals who work in rural India, how do we ensure that doctors are there especially in the remote and rural areas So, this requires a multi-sectoral approach, truly a multi-sectoral approach, the answer is not to part of it may also be to say you train as a general surgeon, you do an MCH in whatever you serve in a rural area but that compulsion is not going to be sustainable, what is done democratically will be sustainable with the will of the people and that requires One is as part of training to talk to doctors, you know that component, humanities in healthcare education is not greatly emphasized but we have to introduce humanities to talk to doctors starting from their MBBS times from the first kindergarten stage of doctors to get them into that service mode, that is very important and that will go a long way The other thing is to incentivize doctors when they work in difficult areas and the third thing is to use technology to support doctors, see I work in an area where we don't have intensivists That means somebody who is critically ill will have nobody to look after that person and so we work with a group of intensivists working in Bangalore on the cloud, we have what is called a cloud ICU and that works so remarkably well And so it supports all of us, I am more confident of treating sick people because we don't have access to good pathology services And so we are working with what we call is the national cancer grid to create telepathology and technologies are available, we can make the slides and somebody sitting 2,000 km away can report the pathology slides and so it is important to support doctors if you train a young doctor and post him into a remote area he is not equipped to deal with complex situations and that is a deal of That will disincentive, that will demotivate him and so we have to use a combination of psychology and incentivization and technological support and have senior people support multiple things have to happen but it can happen Okay, Dr. Indra, I would like to ask you one question, we are the most important part of this part of our health, we are also on the social and social and social and social and social and social and social. लेकिन नौ साल पूरे हुए हैं और दसमें में हम प्रवेश कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि वो कौन से मुख्य मुद्धे हैं जिन पर हमको आगे ध्यान देने की आवशकता है? So I think now coming into the 10th season where we are coming in, there are actually a lot of expectations and a lot of hopes, a lot of aspirations that are linked to it definitely. And now I think now formation of a council is something very important because as I mentioned intersectoral coordination is extremely important because there have been certain public health related diseases which I mentioned like diarrheal diseases, anemia, undernutrition, it has not been controlled in spite of so many years and I think this is where a council like this will be of great help. We have been talking of gut health and we all know that gut health is intricately related to environment, intricately because you have EED which is the, you see children can eat a lot of nutritional food but they will not be absorbed if there is diarrhea, they will all go, it is like a leaky pot, it will go out. Therefore to control malnutrition unless you link environment to it, you can't control diarrhea, you can't control undernutrition, you can't control anemia which is so linked to the worm infestation, open sanitation. So, I think it is very important that a linkage is created among these different departments and ministries and I think the next season should be that this wonderful group of three, the three pillars should get together to see how independently the government can be advised to take this forward. Right. Dr. Seshaya, sorry, I know that you have been a little impatient but just one last request, how do you see the future of medicine in India? Medicine is very much advanced, it is going up. It is not, we are not going back. Somebody was saying, not developed country, it is developed country, not developing, now developed. So, we are progressing very, very well. So, only thing is… We are known as the pharmacy bank of the world, India. Am I right? Yes, the pharmacy bank of the world, India. Of course. Now, my, what do you call, aphorism, message, I don't want to tell the word professional diabetes, that is what confuses people. Must say, primordial professional diabetes. Yeah. That is the message you must spread everywhere in the Dendee TV, you put there, primordial professional diabetes, focus on the fetus for the future. Yeah. That is all. Thank you so much. That means diabetes will disappear from the country. Primordial prevention of diabetes, focus, F, F, focus on the fetus of future, for the future. Focus on the fetus for the future. That is the slogan I am going to, I am telling everywhere, this is my slogan. Yeah. Anywhere I talk, I will tell the slogan only. Wonderful. Wonderful. Thank you so much. No, we were just talking about the artificial intelligence and how it can be utilized in our country. Hmm. So, I think one of the areas where it can be very useful is to reach the unreachable. in the remote areas where we do not have doctors. We have nurses or we have the A&Ms. They can be given the, you know, the algorithms. We have like algorithms, you put in the symptoms and you get the disease pattern. You get the management guidelines. Not only that, they can do the telecommunication with a doctor who is sitting in the district. And they can do the triaging. Triaging is one of the most important thing for dealing with the emergency medicine. Like obstetrics, pediatric, or even adult. So, she can triage that this patient need to go to the next speciality or go to the higher care center because there is a need. But I think human intelligence is still much better than artificial intelligence. We require human intelligence to control artificial intelligence. Oh, yes. Because artificial intelligence is good for algorithms for doing certain stuff, but not for medicine itself. So, I think in medicine artificial intelligence have a role. But as long as human intelligence is there, I do not think artificial intelligence will take over human intelligence. Chad GPT, for example, the inventor of Chad GPT was so disappointed recently that he sort of brought away from it. So, I think it is very important that we still basically use the human intelligence to use the artificial intelligence for our benefit. Otherwise, we will get overwhelmed with artificial intelligence. Yeah. I mean, obviously, artificial intelligence is not something that fell from the air. It has been created. The human mind has done it. So, whatever has been fed into it or whatever has been fed into it or whatever has been set to it. To use it wisely, yeah. I said it's for using your mind. Exactly, yeah. So, you know what I mean? My brain is in India's mind that has been a wish list. Dr. Sajab has given me. You can become a wish list. How are the focus on? And what are the focus on? And what are the work on? उसने मेरे आवाज को लेकर की मेरी मूर्ती बना दियो. इसने मेरे आवाज को लेकर की मेरी मूर्ती बना दियो. On the 10th season, please don't believe whether it's actually me sitting or my AI developed image. I mean, I don't know where we are going. Sorry, I'm not. Ravi से जानना चाते है. आगे के लिए आपका ambition. Ambition, yes, we are doing a lot of work on the technology, on the open AI. We have, last year, we have launched together chatbots which are for the Durex birds in the Bees Talk program also under the Detall Bannega Swast India which catered to around 4 million kids in the North East. Ranging from the bordering districts of, you know, Arunachal Pradesh to Nagaland to many others. So, one is that. Second is like, you know, also working on making the voice modules under the, you know, open AI so that the questions can be asked in the villages and people can reply. Abhujpuri में question कोई पूच रहा है और उसका जवाब दॉक्टर को समझ में नहीं आरा है कि उसका लाइज का प्रॉब्लम है. वो लाइज इंटरफेस को कैसे आप सौट अउट कर सरौ. अमरपद बेढ़ देजे का, हम बोल देखे. Next, research के लिए, Sankhet, research is also very important. When I say research, there is one part of research which is epidemiological research, the second part which is a social research, there is a third part which is more from the point of view of, you know, return on investment and all that. but what I really think on the public health point of view is it's very important to invest deeply into the ethnographic studies because we don't understand the ethnography if we don't send our researchers to live in the communities observe it, feel it, see it they go with the quant and qualitative data discussions they fill the questionnaires, they come back you ask them about the culture, subculture, norms those patrons don't emerge while working, you know, in the public health so there's more investment which is required fourth is like making sure the voice is heard right at the right place and when India is leading on many other fronts why can't we be with the knowledge hub for the world also why I have to host something like this in the UK or somewhere why can't we host in India with all the doctors and the you know the great people we have in India that's my last wish list it's very big now we will be waiting for season 10 time-ka October 2023 ka jab hum season 10 launch karenge vanega swast India ka you are the you know the knowledge and you are the future you will take us sir we survive because of all of you and your thinking so thank you so much for being with us thank you so much thank you thank you so much thank you so much for coming please overcome time 'o'u'u'u'u'u'u'u'u'u'u'u'u'u झाल झाल